जब भी भी कुछ इंस्टेंट बनाकर खाना हो, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ South Indian style mix veg instant tadka वाले मसाला appam की रेसिपी। रेसिपी बहुत ही यूनिक बनने वाली है, तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर से देखें। सबसे पहले यहाँ पर मैं दो बाउल के करीब sooji ले लूँगी। हाफ बाउल दही ऐड कर देंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक सेमी थिक सा बैटर रेडी कर लेंगे। सुबह की भाग दौड़ में आपको समझ नहीं आ रहा है, इंस्टेंटली कुछ हेल्दी टेस्टी बनाकर खाने का मन कर रहा है, तो आप इंस्टेंट appe को ज़रूर से बनाकर खाएं। बैटर हमारा रेडी है, कंसिस्टेंसी ऐसी ही रखनी है। अब इसे हम ढककर पंद्रह बीस मिनट रेस्ट होने के लिए रख देंगे। तड़के के लिए, मसाले के लिए हम यहाँ पर एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे। एक टीस्पून हम यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। एक टीस्पून आमचूर पाउडर, एक टीस्पून garam masala ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे। इसे हम तड़के में बाद में इस्तेमाल करेंगे। पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर एक बारीक चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ। एक बारीक चॉप किया हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। आधा बारीक चॉप किया हुआ शिमला मिर्च, एक ग्रेट किया हुआ गाजर ऐड कर देंगे। जितनी सब्जियां आप इसमें ऐड करेंगे उतना ही टेस्टी आपके appe बनकर रेडी होंगे। आप अपने चॉइस की कोई भी वेजीज इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। एक टीस्पून अदरक हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे। कटी हुई धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बैटर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। चलिए अब हम तड़का रेडी कर लेते हैं। तड़का पैन में यहाँ पर मैं दो टेबलस्पून तेल को अच्छे से गरम कर लूँगी। हाफ टी स्पून राई ऐड कर देंगे और क्रैकल हो जाने देंगे। फ्लेम ऑफ कर देंगे। एक टीस्पून सफ़ेद तिल ऐड कर देंगे। एक चौथाई टीस्पून हींग ऐड कर देंगे। थोड़े बारीक चॉप किए हुए करी पत्ता ऐड कर देंगे। फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। प्रिपेयर किया हुआ मसाला ऐड कर देंगे और मिक्स दे देंगे और बैटर में पोर कर देंगे। इस तड़के से इस appam के स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है।
सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे। आप इस मसाला appam को ज़रूर से ट्राई दें, आपको ये डेफिनेटली बहुत पसंद आएगा। कंसिस्टेंसी आपको ऐसी ही थिक रखनी है। बच्चों को खास ये ज़रूर से खिलाएं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। एक चौथाई टीस्पून मैं यहाँ पर बेकिंग सोडा ऐड कर दूंगी, थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स दे देंगे। आप चाहे तो फ्रूट सॉल्ट यानी कि इनो भी ऐड कर सकते हैं। बैटर हमारा रेडी हो चुका है। अब हम appe स्टैंड में तेल ऐड कर देंगे, थोड़ा-थोड़ा तेल ऐड करेंगे और तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है, इसलिए ये काफ़ी हेल्दी है और ये बहुत ही जल्दी बनकर रेडी भी हो जाता है। थोड़े सफ़ेद तिल ऐड कर देंगे, फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा इससे। एक एक स्पून बैटर इस तरीके से ऐड कर देंगे। जब भी कुछ टेस्टी और हेल्दी बनाकर खाने की इच्छा हो, आप इसे ज़रूर से बनाकर खाएं। बच्चों के टिफ़िन में आप स्पेशली इसे सुबह-सुबह जब भी आप बिज़ी हो बनाकर इसे दे सकते हैं। बहुत ही कम टाइम में ये नाश्ता हेल्दी है, वो भी बनकर रेडी हो जाता है। थोड़ा-थोड़ा ऊपर तेल पोर कर देंगे। अब हम इसे ढककर एक साइड कुक हो जाने देंगे। ये झटपट से कुक हो जाता है, दो तीन मिनट में फटाफट से कुक हो जाता है। बहुत टाइम इसे कुक ना करें। सभी को पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी इसी तरीके से क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे। दोनों तरफ हमने कुक कर लिया है। हमारे तड़का वाले मसाला appam बनकर रेडी हो चुका है। इसे निकाल कर गर्मा-गर्म सर्व कर ले। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई दें। हमारा तड़के वाला मसाला appam रेडी है। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। Thank you so much for watching this video.